हम्म?
नहीं।
Hey guys, good morning, Jai Jagannath and welcome back to my channel. आज देखिए अभी दस बज चुका है और अभी भी बिल्कुल अंधेरा करके रखा हुआ है, फॉग जैसा है और बारिश भी थोड़ा थोड़ा हो रहा है, बहुत ठंड लग रहा है। तो मुझे थोड़ा सा जाना था मार्केट, फूल और वो आम पत्ता वगैरह वो सब पूजा के लिए लाने, लेकिन नहीं जा पाऊँगी। तो मैं बाज़ार तो नहीं जा पाई। तो कल मैं गई थी, जो सब चाहिए था वो सब लेके आई थी, बस फूल आम पत्ता ये सब नहीं लाई थी, आज लाऊँगी सोचा था तो नहीं हो पाया। तो यहाँ पे बेल लेके आई थी मैं, आज पौना लगता है भोग में, तो पहले मैं ये बेल को पूरा निकालूँगी इसमें और उसको पानी में मिला दूँगी। पानी में मिलाया मैंने इसमें और उसको छान लिया है अच्छे से, ताकि उसका जो सीड्स बीज जो भी है वो मुंह में लगता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने छान लिया है। फिर मैंने इसमें बहुत सारा पनीर डाला है। इसमें बनाना डालने से बहुत अच्छा लगता है, पक्का केला जो होता है उसको डाला जाता है, पर नहीं है मेरे पास। और कोकोनट डाला है उसको ग्रेट करके, और चीनी चीनी इसमें जितना मीठा चाहिए आप उतना चीनी इसमें डालिए। फिर मैंने इसमें गोल मरीच डाला है, क्रश करके डाला हुआ है। और एक भोग बनता है हम लोगों के यहाँ पे छतुआ, जो सत्तू बोलते हैं ना, सत्तू, वो सत्तू का भोग लगता है हम लोगों के यहाँ पे आज। तो सत्तू में मैंने गुड़ डाला है और उसको पानी डाल के थोड़ा आटे के जैसा, आटा का डो जैसा होता है ना नरम, वैसा मैं बना लूँगी। तो ये दो चीज़ pana sankranti में या आसाम में इसको बिहू बोलते हैं आज का फेस्टिवल को, तो हम लोगों का उड़ीसा में ये दो चीज़ आज भोग में भगवान जी को लगता है। तो मैं ये छोटा सा कढ़ाई में बना रही हूँ क्योंकि ये भगवान जी का कढ़ाई है जिसमें मतलब भगवान जी का खाना वगैरह वो मैं बनाती हूँ। और थोड़ा सा मैंने निकाल दिया है, गोलू ये फ्रूट्स वगैरह लेके आ रही है, ये सब भी पूजा होगा, ये सब नहीं होगा पूजा, वो ला रही है बार बार। तो यहाँ पे बस भगवान जी का प्रसाद मैंने निकाल लिया है। थोड़ा सा छतुआ बोलते हैं सत्तू को, तो हम लोगों का छतुआ और पौना, एक ग्लास में पौना थोड़ा सा लिया है और छतुआ निकाल के मैं तुलसी माता को पूजा करूँगा। और ये मिट्टी का कलश मैं लाई थी, उसके ऊपर जो चावल का आटा होता है उसको मैंने, चावल जो होता है और वह चावल उसको पीस के मैंने लगा लिया था। और उसके ऊपर मैंने ऐसे स्वस्तिक बनाया है सिंदूर से। तो अभी पहले पूजा कर लेते हैं और फिर हम लोग पौना खाएंगे।
इसके लिए पानी क्यों मार रही हो?
कभी उल्टा हो जाता है कभी सीधा हो जाता है। एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ
बोलो। हम्म? यमी। खा लो पूरा खा लो। पेट ठंडा हो जाएगा।
तो आज नाड़ी साग बन रहा है। नाड़ी साग बोलते हैं उड़ीसा में और कहाँ पे क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है और मैं फ़ोटो भी लेना भूल गई उसका कैसा है। तो वो बनाने के लिए मैंने सरसों के साथ प्याज, लहसुन ग्राइंड कर लिया था और उसको डाल के हल्दी, नमक सब डाल के थोड़ा सा बस दो तीन मिनट के लिए मैं पका लिया है उसको और उसके बाद ये देखिए, ये एक साग है बड़ा बड़ा होता है पेड़ और इसका डंठल को खाते हैं, उसका साग को भी खाते हैं जब वो मतलब थोड़ा सॉफ्ट होता है, हार्ड जब हो जाता है तब नहीं खाते हैं। तो ये वो ना, नाड़ी बोलते हैं या जो भी कहाँ पे क्या बोलते हैं पता नहीं है मुझे इतना। तो वो बना रही हूँ आलू डाल के तो ये एक सब्ज़ी बना रही हूँ आज मैं। इसको मैं बस इसके साथ मिलाना है और कुछ नहीं करना है। मसाला को बस तीन चार मिनट ही भुना है, ज़्यादा भुनने से सरसों जो है वो मतलब कड़वा हो जाता है इसके लिए। तो इसको बस ढक के पकाना है, पानी थोड़ा डाल के ढक के पका दिया और इधर मैं थोड़ा सा जीरा और सूखी मिर्च डाल के इसके ऊपर वेजिटेबल्स जो भी है वो फ्राई कर रही हूँ। पपया है परवल है, पंपकिन है और बीन्स है, केला थोड़ा सा डाला है मैंने, केला क्योंकि पंकज नहीं है, वो चेन्नई गए हुए हैं और केला हम लोग इतना नहीं खाते हैं और आलू थोड़ा सा मिला के बस इसको मैं बना रही हूँ, फ्राई कर रही हूँ और ये इधर में हो गया है रेडी। और ये भी अभी रेडी हो चुका है। इसमें मैंने प्याज लहसुन नहीं डाला था क्योंकि इसमें लास्ट में ना जो जिंजर गार्लिक का पेस्ट होता है वो डालने से बहुत अच्छा लगता है। तो मैं इसका ऊपर से जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दिया है थोड़ा सा। अभी इसको तीन चार मिनट बस चलाऊँगी और उतार दूँगी। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा कच्चा अनियन भी डालूँगी और सब मिला के तीन चार मिनट अभी चला दूँगी। ये रेडी हो गया है। और बस दही था घर में तो दही को थोड़ा सा मैंने तड़का मार दिया है। और कुछ नहीं किया है, पंचफोड़न और मिर्ची डाल के बस तड़का लगा दिया है। तो आज लंच में यही है राइस और मिक्स वेज फ्राई और दही है और बस। और
और आसाम में जो आज का दिन है ना, वो बिहू बोलते हैं यहाँ पे आज का दिन को, उनका बिहू फेस्टिवल बोलते हैं। तो बिहू के लिए गोलू का स्कूल में भी सेलिब्रेशन हुआ था, लेकिन वो कल सेलिब्रेशन हुआ था। तो मैंने उसको कैसे रेडी किया था वो उसका मैं एक छोटा सा वीडियो बस डाल दे रही हूँ इसके लास्ट में। आसाम का जो ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम है ना, उसको मेखला सदर बोलते हैं। ये देखिए, ये है मेखला सदर। तो गोलू कल मैंने उसको रेडी किया था, ऐसे स्कूल भेजा था और बाल मैंने उसको एक्स्ट्रा बाल ऊपर में लगाया हुआ था और ऊपर में गजरा भी लगाया हुआ था वाइट कलर का, ये देखिए वो, लेकिन वो बार बार खोल रही थी तो मैंने वो निकाल दिया क्योंकि वो रखेगी नहीं, बार बार खोल के फेंक रही थी, तो उसका चोटी बना के उसके ऊपर बस एक गुलाब लगा के उसको भेज दिया। तो ये देखिए, ये है आसाम का ट्रेडिशनल ड्रेस और ज्वेलरीज उसका। तो ऐसे रेडी होके कल मैंने उसको स्कूल भेजा था। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड कर देती हूँ। See you in my next blog. Bye bye.